मैं मुश्कार मैं हूँ मनुच दिरकर और इस वीडियो के मात्याँ से आपको बताने जा रहा हूं कि किस तरह से एक्जाम में आपको मैंट्स के पेपर में टाइम मैंट्स करना है सो टाइम इलिजबें फस्टेरें सप्जेक्ट अल्जीब्रा जोमेंट्री इस मांस अब को पता है कि विष्टी ओंटा है टोटल नाइं टू आर्ज अधाया ये वन वेंट्टी इमिनेट्स पेपर आटेंट दोनों का कुछ इस प्रकार है Q1, solve any 5, 1 mark each, for 5 marks Q2, solve any 4, 2 marks each, for 8 marks Q3, solve any 3, 3 marks each, for 9 marks Q4, solve any 2, 4 marks each, for 8 marks And finally Q5, solve any 2, 5 marks each, 10 marks Q3, solve any 3, 2 marks, for 8 marks जितने marks हैं, उसके exactly double time आपको consume करना है, जैसे कि यह 5 marks का 1st question है, तो 5 marks को 10 minutes देने, उसके बाद 8 marks के second question को, 8 to is our 16, double, 16 minutes देने, और फिर, 9 marks का 3rd question है, so 9 to is our 18 minutes देने, यानि की question पर 1, 2, 3, total आपका यह हो जाता है, 44 minutes approximately 45 minutes में complete कर सकते हैं फिर उसके बाद आफरी दो question question number 4 और question number 5 है इनको आपको 55 minutes में complete करना है इसमें बड़े और lengthy solutions होते हैं यह 4 marks each और 5 marks each के questions हैं और इसी रहे यहां पर जितने marks इनको allotted हैं इनसे तीन गुना समय आपको यहां यूज करना है यानि कि 8 marks का यह question है 8-3-324 minutes में आपको complete करना है फिर यह 10 marks का जो question है 8-3-330 minutes में आपको complete करना है इस तरह से 824 plus 30 यह 54 minutes होते हैं यह approximately 55 minutes में आपको complete करना है तो तोटल पांचों questions 1-2-3-4-5-45 plus 55 you are supposed to complete in 100 minutes so 100 minutes यानि कि 20 minutes पहले है time allotted है 120 minutes आपको 20 minutes पहले paper complete करने की कोशिश करनी है और यह तभी possible है अगर आपने previously bold papers हर एक subject के चार-चार paper अगर कम से कम solve किये तो आपको automatically पता चल जाएगा it is quite possible to finish this paper in 100 minutes और जो 25 minutes है उसमें आपको क्या करना है तो पूरे paper का ओवरेव्यू देखना है ओवरेव्यू में आपका कहीं कुछ चूड गया है कि आपको देखना है उसके बाद कुछ questions में इस पॉसिबल आपको जरूरत लगती है नहीं यहां मुझे एक्स्ट्रा अटन्ट करना चाहिए तो वह एक्स्ट्रा questions की रखेना बाद में ठीक से सारी जो supplements है main answer sheet के साथ रखके thread से time करने हैं कम से कम 3-4 not लगाने है उसके बाद main supplement plus जितने supplements हमके अटेच किये वह number लिखना है main answer book पे and then finally checking each and everything holograph sticker, barcode बगरा सबकुछ लगाये के नहीं इसके तसलिक कर लेनी है क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि students जब examination mall के बाहर आते हैं तो एक तरह सा मैसूस करते हैं एक ही बात को सूच कर कि अरे मैंने सारी चीज़े लिखी या नहीं supplement टीक से tie की या नहीं, seat number लिखा या नहीं इस तरह के सवाल जो है अब मन में नहीं आनी चाहिए जिससे के तरनाव पैदा होता है और इसलिए आपको कोशिश करना है कि हर एक सब्जेक्ट सुर्ख मैंसी नहीं, हर एक सब्जेक्ट का जो के पर है तो आपका विफूर नाइन का उप्रीट होना चाहिए तो पिरेपा परिक्षाम सब्जेक्ट के लिए सब्जेक्ट इंजाम्स के लिए आपको शुर्ख करना है धन्यवाद